आप लोग बात कर रहे हैं कि pakistan ki fauj ke paas फ्यूल खत्म हो गया है। सर एक तरफ आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान वो कंट्री है जिसकी फौज के पास कंट्री है, वरना तो मतलब कंट्री के पास फौज होती है, और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि फ्यूल, ऐसा सर कुछ नहीं है। हमारी फौज के पास हर चीज होती है अगर पब्लिक के पास है, जो बाहर पब्लिक घूम रही है। अभी मैं भी कहीं गई हुई थी, आई हूँ, तो जाहिर है सर पानी तो नहीं डाला था ना मैंने गाड़ी में, फ्यूल ही डाला था। तो फिर आप लोगों को ये गलतफहमी क्यों हो गई?
पता क्या आरजू जी, हमने ये नहीं बोला कि फ्यूल खत्म हो गया, हमने बोला कि फ्यूल तेल निकल गया इनका। तो <clears throat> दो चीजें होती हैं, एक आर्मी के पास एक तो होता है कि यू नो मोर होते हैं, मोर भी गए, पैंट होती है, पतलून होती है, शर्ट होती है, वो भी गई, घर होता है, घर भी जल गया, तो उसके फ्रिज के अंदर स्ट्रॉबेरी पड़ी होती है, वो भी गई, मैं कुछ मटन मटन बटा पड़ा था, वो भी चला गया। अब बचा क्या पीछे? अब थोड़ा तेल था, तेल भी निकल गया इनका। और फिर उसके बाद इज्जत थी, वो पूरी की पूरी कंट्री ने गालियां निकाल निकाल के जो मीम्स बने हैं, मैंने किसी कंट्री के आर्मी के लिए इतने मीम्स नहीं देखे जितने मैंने पिछले दो महीने में, थैंक्स टू इमरान खान, जो मैंने देखे हैं आपकी कंट्री में।
हम्म।
तो उससे पता लगता है कि आपकी आर्मी का तेल निकल चुका है, वो कुछ भी क्लेम करें। देखिए, इज्जत से बड़ी कोई चीज नहीं होती। वैसे तो आप कहती हैं कि इज्जत आनी आनी चीज होती है, कोई इतनी बड़ी फर्क नहीं पड़ता हमारी कंट्री को, तो मैं समझता हूँ बात को, लेकिन जिसका तेल निकला हो वो कुछ भी क्लेम करे अभी।
बिल्कुल सर।
और सेकेंडली, ये आपकी आर्मी के खुद के अंदर से स्टेटमेंट्स हैं कि भाई पहले तो आपने सीज फायर किया इंडिया के साथ क्योंकि गोलियां खत्म हो गई थी, फिर आपने तालिबान की मिन्नतें करी आपकी आर्मी ने कि भाई हमें ठोको नहीं, जो हर रोज आके ठोकते रहते हो, वहां पे मिन्नतें करी।
हम्म।
अब ये अपनी कंट्री के अंदर जो जूते खा रहे हैं, घर से बाहर तो निकलते नहीं है, एक्सरसाइज कहाँ से करेंगे? सो ये हालत है कि अब घर में भी जूते खा रहे हैं, बाहर से तो पड़ने ही पड़ने हैं इनको। और अब इन्होंने एक्सरसाइज भी बंद कर दी कि दिसंबर इकतीस तक हम कोई एक्सरसाइज नहीं करेंगे, कोई वेस्टेज नहीं करेंगे। देखिए, आपको भी मालूम है कि इतना बड़ा तामझाम, कंट्री में पैसा नहीं है, अब उसको सस्टेन करने के लिए, इतनी बड़ी आर्मी को सस्टेन करने के लिए जिसके पास खाने के पैसे ना हो, वो कैसे चलेगा? अब मटर निकालने पे तो आपने आपने अपनी आर्मी को मटर निकालने के लिए तो लगा दिया आपने कि मटर निकालो बैठकर।
नहीं,
कभी वो डायपर बनाते हैं, कभी डायपर चेंज करते हैं। अभी आप देखो, मुझे किसने पूछा मेरे यूट्यूब पे एनआरओ का मतलब क्या है, तो मैंने बोला यार <laughs> NRO means nappy changing ordinance, तो नेपी।
नहीं नहीं सर, मैं आपको बताऊं, नहीं सर, मैं मैं आपको बताऊं कि आ, पहली बात तो ये कि सर ऐसा कुछ नहीं है कि फ्यूल खत्म हो गया।
<clears throat>
बिल्कुल पाकिस्तान आर्मी के पास बताया जा रहा है कि फ्यूल है, और ये न्यूज़ भी कही जा रही है कि एक इंडियन जर्नलिस्ट ने ये बात करी है। हाँ, ये ज़रूर है कि क्योंकि अभी अभी आईएमएफ से लोन जो है आ, वो ओके हुआ है और अभी मिलेगा, नाइन मंथ्स में जाके थ्री बिलियन आएंगे, तो अपना बजट कम करने के लिए हो सकता है कि कुछ एक्सरसाइजेज जो है वो जैसे सुबह शाम करते हैं तो कहो बस सुबह को दौड़ने लगा के वापस आके बैठ जाओ, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि पाकिस्तान आर्मी के पास फ्यूल ना हो।
जो आम पब्लिक है उसके पास है तो फौज तो सर सबसे इम्पोर्टेंट है। और सर हमारे जो पड़ोसी हैं, चाहे वो अफगानिस्तान हो चाहे वो भारत हो, चाहे उनके माइंड में ऐसा कुछ भी ना हो, लेकिन फिर भी हमें तो होशियार ही रहना होता है ना सर। तो मुझे नहीं लगता कि ऐसी कोई सिचुएशन है Pakistan के अंदर, और वो भी खास तौर पे आर्मी के पास तो आप खुद जानते हैं कि हमेशा से एक्स्ट्रा सामान और फ्यूल सब कुछ रखा जाता है। तो ये खैर सर ये फेक न्यूज़ है, और मुझसे कल कई मेरे जो है वो जर्नलिस्ट दोस्त भी इंडिया से पूछ रहे थे, तो मैंने उनको भी बताया कि बेफिक्र हो जाओ, जब हमें ग़ज़वा हिंद करनी होगी तुम लोगों को पता भी नहीं लगेगा, ठीक है। तो सुबह वो उठोगे ना तो हो चुकी होगी ग़ज़वा हिंद, तो इसलिए ना आप भी यही समझिए।
आरजू जी हम भी आरजू जी हम भी ये बोलते हैं कि modi जी हैं, शाम को आठ बजे आएंगे, भाइयों बहनों पीओके हमने कब्जा कर लिया है। तो ये ऐसे ही होगा, आपको पता भी लगेगा नहीं और हमने भी कर दिया होगा। सो ये ऐसे चलता रहता है, कोई बात नहीं, जिस दिन होगा तब देखेंगे, आगे चलते हैं।
<coughs> बिल्कुल, लेकिन सर अभी तो फिलहाल पीओके तो आप लोग जैसे कहते हैं आज़ाद कश्मीर हम कहते हैं सर, तो हम भी इसी तरीके से आपकी तरफ के कश्मीर के हमने भी नाम रख छोड़े। वैसे आपको ये बता दूं, I don't know आपको मालूम है या नहीं, कि इस्लामाबाद में हमने श्रीनगर हाईवे बना दी है, और अब, अब मतलब उसका नाम श्रीनगर हाईवे, तो अब मुझे नहीं पता कि जब वहां से आप लोग यहाँ लड़ने के लिए आएंगे या यहाँ से किसी को भेजा जाएगा कश्मीर लड़ने के लिए, तो वो कहेंगे श्रीनगर हाईवे तो इधर ही है, तो ऐसा ना हो यहीं पर तलवारें चल जाएं। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि यहाँ पे श्रीनगर हाईवे का क्या मतलब क्यों नाम रखा है, लेकिन बहुत कंफ्यूजिंग।
नहीं, मैं मैं बताता हूँ आपको, उसका रीजन ये है कि आपको भी मालूम है कि आप इधर के कश्मीर का कुछ कर नहीं सकते, ले सकते नहीं है, तो इससे अच्छा है कि आप वहीं पर बना लो। जैसे आपने वहां पर हैदराबाद भी बनाया हुआ है, गुजरात भी बनाया हुआ है, ऐसे ही आपने श्रीनगर हाईवे भी बना दिया, क्योंकि ख्वाब देखना तो अच्छी बात है ना। तो आपको मालूम है कि यहाँ से ले नहीं सकते, तो लोगों को चूरन बेचने के लिए अच्छा है, देखे जी हमने श्रीनगर इधर ही बना दिया, तो ठीक है, लोग भी खुश रहते हैं।
अरे हमने तो <clears throat> सर हमने तो बंदर रोड तक बना रखा है, हमने सुना है वहां पे भी बंदर रोड है और हमारे यहाँ भी बंदर रोड है। लेकिन सर modi जी जा रहे हैं फ्रांस, आ, किस तरह देख रहे हैं आप उनके विजिट को, क्या इम्पोर्टेंस है इस विजिट की और आपके ख्याल से कि क्या बात होगी वहां जाकर?
आरजू जी देखिए, लास्ट टाइम जब एससीओ की बात करी हम लोगों ने, तभी मैंने आपको दो तीन चीजें बोली थी कि आपने मुझे पूछा था कि modi जी क्या करने वाले हैं, और आप देखिए बिल्कुल वैसी ही उन्होंने बातें करी जैसी हमने बात करी थी।
हम्म।
दैट शोज कि हमारी आपस में बात होती रहती है। तो this is one thing which is confirmed. Now secondly, France में modi जी का जाना, पहली बात तो ये पहले से तय था।
हम्म।
मुझे लगता है मैक्रोन साहब को पता था कि वो पनौती आने वाले हैं, शहबाज शरीफ, वहां पर वो आएंगे तो कोई ना कोई गंदी पड़ेगा वहां पर। और जैसे ही वहां पे गए हैं, देखिए वहां पे दंगे शुरू हो गए।
अब मरहम लगवाने के लिए मोदी जी को बुलाया उन्होंने।
नहीं सर, आप पनौती नहीं कह सकते हमारे प्राइम मिनिस्टर को, आप पनौती नहीं कह सकते, हमारे फॉरेन मिनिस्टर का नाम आप नहीं बिगाड़ सकते।
They knew it. ठीक है, चलो मैं
हम भी बिल्कुल रिस्पेक्ट के साथ आपके जितने मिनिस्टर्स हैं सबके नाम लेते हैं। तो सर मैं हर हर गेस्ट को टोकती हूँ और मैं यहाँ आपको भी टोकूंगी।
मैंने तो कोई भी गलत काम नहीं कहा।
सर
देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ,
सर ऐसा तो नहीं सर, वो क्या बात कर रहे हैं सर आप, आपने हमारे प्राइम मिनिस्टर को काली बिल्ली समझा हुआ है जो आप मतलब कुछ भी बोलेंगे आप उनको?
जहां जाते हैं वो जहां देखो ये आपने बोला, मैंने नहीं बोला काली बिल्ली। So this is your words.
नहीं, मुझे तो काली बिल्ली अच्छी लगती है, मुझे तो अच्छी लगती है, मेरे तो सामने से गुजर जाए मेरा तो बिगड़ा हुआ काम सही हो जाता है। This is what I
वो फिर बिल्ली, वो वो हो सकता है कि उल्टा काम हो रहा हो बिल्ली के साथ भी, कि वो, वो आपके उससे आप, आप हाँ।
हाँ, हो सकता है, मैं भी तो गुजरी होती हूँ।
तो शहबाज,
वो बेचारी कहीं डिनर के लिए जा रही हो और वो चूहा भाग गया हो, हो सकता है।
so it can it can be possible with you, everything is possible Arzoo ji. So Shahbaz Sharif वहां गए पर फ्रांस में आग लगवा के आगे वहां पर, और उनका भट्टा बैठ गया। भी जहां पे जाते हैं उसका कंट्री का भट्टा बैठ जाता है। इमरान खान गए रशिया में, रशिया का भट्टा बैठ गया। तो अभी आपकी आपकी दोस्ती चाइना के साथ बहुत अच्छी है, इनका भी बैठा हुआ है। तो अभी मोदी जी जा रहे हैं वहां पर फ्रांस में, एक तो उनका नेशनल डे है, तो ये बहुत बड़े ऑनर की बात होती है जब कोई बड़ा कंट्री आपको बुलाता है और आपके नेशनल डे के ऊपर आपको ऑनर किया जाता है as a chief guest. It's not a small thing. तो एक तो वो ऑनर की बात है, और मोदी जी की एक रिस्पेक्ट है पूरे वर्ल्ड में। हम देखते भी हैं हर रोज कि जिस भी कंट्री में जाते हैं वहां पर उन्हें एक एक यू नो फ्रेंडली माहौल होता है उनके आम, आमने सामने, लगता ही नहीं है कि दो बड़े लीडर्स मिल रहे हैं, लुक्स लाइक फ्रेंड्स मिल रहे हैं। और उसके बाद देखिए अभी पूरे वर्ल्ड को मालूम हो गया कि India is a rising star. अगर उन्हें भी अपनी कंट्री में तरक्की करनी है, क्योंकि पूरा वर्ल्ड रिसेशन में है बिकॉज ऑफ द वॉर, तो और सेकेंडली डायनामिक्स इतने हो गए हैं, चेंज हो रहे हैं बिकॉज ऑफ कोविड ऑल्सो, सबकी हालत खराब है। इंडिया एक राइजिंग स्टार है, सबको है कि यहाँ पर बिजनेस मिल सकता है और हम लोग अपने आप को अपग्रेड भी कर रहे हैं कई चीजों में, जो चीजें वो दे सकते हैं हमें, हमें वो चीजों की जरूरत है। तो ओनली थिंग इज कि एवरीबॉडी इज कंपीटिंग नाउ। फ्रांस भी कम्पीट करने की कोशिश कर रहा है जर्मनी के साथ, जर्मनी और फ्रांस मिलकर कम्पीट करने की कोशिश कर रहे हैं अमेरिका के साथ कि किसी तरीके से हमारे साथ डील्स की जाए बिजनेसेस की। यहाँ पे हम हम लोग बात कर रहे हैं कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर्स की, तो अब टेक्नोलॉजी ट्रांसफर्स की बात हो रही है और मोदी जी अगर जा रहे हैं तो खाली हाथ ये आने वाले नहीं है, इतना तो आपको पता लग गया होगा गुजराती का। ये जाएंगे तो कुछ ना कुछ लेकर ही आएंगे और बड़ा लेकर आएंगे, छोटे मोटी चीज के लिए जाते भी नहीं है ये। सो ये डील्स होती हैं, ये पहले से तय हुई होती हैं। ऑलरेडी हमारे फॉरेन मिनिस्टर के जो है, इंडस्ट्री के मिनिस्टर्स हैं, वो ऑलरेडी बहुत मीटिंग्स कर चुके हैं। And you will find that something big is going to be signed again when he is going to France. So it's a very important trip for us, क्योंकि इससे क्या होगा कि जो पूरा वेस्टर्न वर्ल्ड है वो हमारे साथ अलाइंड हो रहा है अभी, and that is good because एक तो जो चाइना से डीकपलिंग है पूरे वर्ल्ड की, वो हमें फायदा दे रही है बिकॉज हमारे रिलेशन ऑलरेडी मोदी जी बना चुके हैं, चाइना से ऑलरेडी सारी दुनिया तंग है, वो सारी स्पेस हम लेते जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता करके, and this is what Modi ji is going to do there.
एक चीज़ और अ, सुमित जी के इंडिया को जैसे आप कह रहे हैं बिल्कुल सही कि कई जगह पर कई कंट्रीज़ में हम देखते हैं कि आगे की तरफ बढ़ते हुए देख रहे हैं, मिलते हुए देख रहे हैं, चाहे यूरोपियन कंट्रीज़ हों, अमेरिका को ले लीजिए, चाहे यूरोपियन कंट्रीज़ को ले, इवन गल्फ कंट्रीज़ को। लेकिन अगर भारत के अंदर की बात की जाए, कई जगह पे जो आपके यहाँ तो खैर पूरे साल ही इलेक्शंस होते रहते हैं, जो मुझे कभी समझ में नहीं आते कि आखिर ये इलेक्शन खत्म कब होंगे, <laughs> लेकिन वहाँ पर कई जगह पर जो है वो बीजेपी हारती हुई भी दिखाई दे रही है, उसकी क्या वजह है? क्या आ, जो लोग हैं क्या उनको ये सक्सेस जो ले ली जा रही है बीजेपी की गवर्नमेंट की तरफ से, क्या वो दिख नहीं रही है? या जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज हैं डिफरेंट, क्या वो ज्यादा अच्छा काम करने लगी हैं जिसकी वजह से इनको ये फेस करना पड़ रहा है? मतलब कहीं ना कहीं ये बात मैं अपने तौर पे नहीं कह रही, अपनी तरफ से नहीं कह रही, डेफिनेटली मुझे मेरे इंडियन फ्रेंड्स ने बताई है कि कई जगह पर जो है आ, वो ऐसा हुआ है कि बीजेपी हारी है, तो उस हार की क्या वजह है? क्योंकि आपके यहाँ तो हमारा वाला क्योंकि आपके हमारा वाला सिस्टम तो है नहीं ना कि आ, वो कोई आ जाएगा और उसके बाद इलेक्शन का रिजल्ट आ जाएगा।
आरज़ू जी देखिए,
आपके यहाँ तो ठीक तरीके से इलेक्शंस होते हैं, तो ऑफ कोर्स पब्लिक ने वोट नहीं डाला ना।
यस यस देखिए क्या होता है कि एक तो नेशनल इलेक्शंस हैं, एक लोकल इलेक्शन इलेक्शन है, स्टेट के इलेक्शन जिसको जिसको आप प्रोविंस बोलते हैं।
हम्म।
तो हमारे दोनों जो इलेक्शंस है वो डिफरेंट होते हैं हमेशा।
हम्म।
डिफरेंट इन द सेंसेस, लोग लोकल मुद्दों को अलग से देखते हैं, नेशनल मुद्दों को अलग से देखते हैं।
हम्म।
So Modi ji is a person who is more representing the national national image. जो लोकल जो है वहां पे तो मोदी जी बैठे नहीं है, वहां पे तो लोकल जो मिनिस्ट्री है वो बैठी हुई है, अपना चीफ मिनिस्टर है और है। अब उनकी अगर परफॉर्मेंस के साथ लोग खुश नहीं हैं तो ये ब्यूटी है हमारी यू नो गवर्नमेंट में या हमारे जो कल्चर ये डेमोक्रेसी में कि लोग हटा सकते हैं, वो जूता मार के बाहर निकालते हैं। एंड अगर किसी ने परफॉर्म नहीं किया तो उसका रिजल्ट आपको दिख जाएगा बहुत जल्दी।
हम्म।
तो अगर कहीं स्टेट में हारे हैं, it is not because Modi ji की पॉलिसीज को उन्होंने रिजेक्ट किया या बीजेपी की पॉलिसीज को रिजेक्ट किया, उन्होंने लोकल लीडरशिप को रिजेक्ट किया है। So this is a wake up call for for BJP also और फॉर मोदी जी कि ही हैज टू, देखिए जो जो कैबिनेट के मिनिस्टर हैं, जो टॉप के टॉप जिसको हम बोलते हैं, जो हमें रिप्रेजेंट करते हैं पूरे वर्ल्ड में, वहां पर इनकी जो पकड़ है बहुत अच्छी है, ये आप भी मानेंगी, and we all see that also कि उसका रिजल्ट क्या है।
हम्म।
लेकिन कहीं ना कहीं जो कई स्टेट्स हैं जहां पर ये थोड़ा सा वीक हो रहे हैं बिकॉज ऑफ लोकल, एक एक मनूवरिंग होती है पूरे एक पूरे प्रोसेस की, वहां पर वीकनेसेस हैं, but they are they are you know अब इनको पता लग गया कि हमने कैसे इसको सही करना है, and they will they will set it right. And कुछ गलतियां भी करी हैं इन्होंने on a national level, on a lower level also, तो वो अब इनको समझ आ गया कि ऐसे काम नहीं चलेगा, इसको ठीक करना पड़ेगा, and they will set it right in the next next elections.
लेकिन सर अ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ Pakistan की जैसे बात होती है, कहा जाता है जी बड़ी महंगाई हो रही है, लोग परेशान हैं। भारत में भी चीज़ों की जो रेट्स हैं वो बढ़ रहे हैं, चाहे वो सब्ज़ी को ले लीजिए या किसी भी चीज़ को ले लीजिए। अभी टमाटर के पीछे आप लोग बड़े ख्वार हो रहे थे और कहा जा रहा था कि जी वाह टमाटर को तो बल्कि कहा गया कि कुछ टाइम के लिए ना लें ताकि प्राइस डाउन हो जाए। लेकिन उसी भारत में, क्योंकि मुझे नहीं पता कि आपके यहाँ कहा जाता है या नहीं कहा जाता, लेकिन मैं ये ज़रूर समझती हूँ, मेरे घर में ज़रूर ये बात होती है कि खाने पीने की चीज़ को आपको सड़क पे या फ्लोर पे नहीं फेंकना चाहिए। लेकिन हमने देखा कि टमाटर को सड़क पे फेंका गया आपके यहाँ सिर्फ इस जिद में कि जी प्राइस जो है, जो गवर्नमेंट कह रही है वो प्राइस नहीं लेनी है, और उसके कुछ टाइम के बाद हमने देखा कि अब इतने रेट बढ़ गए कि अब लोग कह रहे हैं कि खाना ही नहीं है टमाटर। तो इस तरह की सिचुएशन सर क्यों आ रही है?
देखिए आरजू जी, हमेशा हर साल हमारी एक आप समझनी पड़ेगी आपको कि गर्मियों के टाइम पर हमेशा सब्जियों की जो पैदावार है वो कम होती है, ये कोई नई चीज़ नहीं है।
हम्म।
इट इज जस्ट बिकॉज आगे इलेक्शंस आ रहे हैं, कई स्टेट्स के अंदर आगे इलेक्शंस हैं, एक मुद्दा चाहिए होता है ऑपोजिशन के पास। पहले मुद्दे होते थे कि करप्शन, घोटाले, डेवलपमेंट नहीं हुई कंट्री के अंदर, हमने यू नो कुछ किया ही नहीं लोगों के लिए, यू नो सड़कें टूटी हुई हैं, हर ऐसे मुद्दे थे जो हमारी हर रोज की जिंदगी के साथ जुड़ी हुई चीजें थी, तो उसके वो मुद्दे होते थे, पॉलिटिकल मुद्दे। अब आज की डेट में सड़कें बन गई हैं, टूटती नहीं है कभी भी, पचास साल की तो गारंटी दे रही है गवर्नमेंट कि टूटेगी नहीं, तरक्की हो रही है, इकॉनमी बढ़ रही है, यू नो हर चीज सही है। जो चौबीस में से साढ़े बाईस घंटे मिनिमम तो बिजली आ रही है आज की डेट में, जो पहले की दस दस घंटे बिजली आज कब आनी है पता नहीं था कब किसी को।
हम्म।
सो, जब वो मुद्दे खत्म हो गए तो आपको कोई ना कोई मुद्दा तो निकालना है इलेक्शन में जाने के लिए। सो, अब ये शुरू कर दिया, देखिए जी हमारे टाइम पर सिलेंडर चार सौ रुपये का था, अभी एक हजार रुपये का हो गया है। फिर तब इंटरनेशनल रेट क्या था, अब क्या रेट है, बड़ा फर्क है। ऐसे तो फिर बीजेपी बोल सकती है कि जब जवाहरलाल नेहरू थे तब आपका सिलेंडर का रेट था पचास पैसे, आपने चार सौ को किया। सो, ये जो मुद्दे हैं इसकी, ये ऐसी डिस्कशन है जिसका कोई अंत नहीं है। सो बट बिकॉज पब्लिक है, आप और मैं तो वोट करने जाते नहीं है, we we hardly go to vote.
हम्म।
जिसने वोट करने जाना है उसको ये छोटी चीजों में फंसाकर ये अपनी वोट वोट बैंक को टच करने का तरीका है और कुछ भी नहीं है। This is nothing but a vandalism and एक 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 यू नो दिमाग को खराब करना कि देखिए जी मोदी जी बिल्कुल फेल है हर चीज में। So this is political gimmicks, ये चलता रहता है। अभी देखिए आपके कंट्री में भी होता है ऐसे कि जैसे ही कोई आदमी पॉलिटिक्स में है तो कहता है मैं यहाँ पर कोई आ, दाल रोटी के प्राइस नोट करने के लिए थोड़ा प्रधानमंत्री बना था, जब बाहर निकल गया तो अब उसको सारी चीजों के रेट समझ आने शुरू हो गए हैं कि किस चीज का क्या क्या रेट है। तो आप देखिए ये चीज पॉलिटिक पॉलिटिशियंस करते रहेंगे। लेकिन मुझे एक चीज की मुझे एक खुशी भी है कि राहुल गांधी को दाल राटी रो, रो, दाल आटे का भाव पता लग गया। ये मुझे खुशी है कि ultimately at least he came to know that. लेकिन उसमें भी उन्होंने गलती कर दी क्योंकि वो हमेशा आईएसआई के इन्फ्लुएंस में रहते हैं and he speaks that language only जो इमरान खान की है या आईएसआई की है, तो उन्होंने रेट भी Pakistan के वहाँ पे अपने Twitter पे लगा दिए, जबकि इंडियन रेट लगाने चाहिए थे। हमारे यहाँ पे चार सौ रुपये किलो का रेट नहीं है किसी भी चीज़ का, वो सौ रुपये किलो है, लेकिन पाकिस्तान में चार सौ था, उन्होंने चार सौ ही लगा दिया। वो इसलिए इसलिए उनको एक पर्टिकुलर नाम दिया जाता है which I don't want to speak.
बिल्कुल सही, लेकिन खैर वो किसी का भी नाम हमें नहीं बिगाड़ना चाहिए, कहीं का भी पॉलिटिशियन हो। लेकिन एक एक बात और है सर, और वो ये कि आपके दोस्त हैं एक, आप जानते होंगे यकीनन उनको, रोहित शर्मा। जी जी, तो सर वो वो बड़े परेशान है, वो काफी दिन से एक एक साहब है, कोई एक कोई है वो खालिस्तान मूवमेंट के पुन्नू, उनके ऊपर सर वीडियोस पे वीडियोस बना रहे हैं और यकीनन ढूंढने में भी बहुत मेहनत कर रहे होंगे।
हाँ हाँ।
लेकिन सर अगर हम पुन्नू की बात करें जिसके ऊपर आजकल बड़ी वीडियोस बन रही हैं और बड़ा ढूंढा जा रहा है, और हमारे तो एक दोस्त ने खैर दस हजार डॉलर का भी नाम रखा हुआ है, और तो इस वजह से मुझे लगा कि कहीं रोहित निकल ही ना जाए ढूंढने के लिए, तो <laughs> मैंने उसको सुबह कहा भी है तुम निकल मत जाना, तो कह रहे नहीं मैं दस हजार के लिए नहीं जाऊंगा। मैंने अच्छा ठीक है, मेरे गौरव के पैसे बच गए। लेकिन मुझे ये बताइए सर कि आखिर ये आ, ये वाला इशू जो है ये बीजेपी की गवर्नमेंट जो है वो हैंडल क्यों नहीं कर पा रही? इसलिए कि कोई आदमी आपको वहां अमेरिका कनाडा से बैठ के और इस किस्म की बातें करे, थ्रेट्स करे, आपके पीएम को करे, आपकी कंट्री को करे, तो इसको कहीं से कंट्रोल तो होना चाहिए।
आरजू जी, हमने ये एक पुन्नू एक अकेला आदमी नहीं है, there are many like actors like this जो किसी कंट्री से जो जान, जाने हुए हैं इस, इस कामों को फंड करने के लिए, वहां से फंडिंग आती है उनको और उन्हें ठीक किया जा रहा है। तीन चार तो चले गए बहत्तर हुरों के पास थे तो वो सरदार, लेकिन जाना उनको बहत्तर हुरों के पास ही पड़ा क्योंकि वहीं से उनको सपोर्ट मिल रही थी। तो अब ये है बेचारा,
सर अब ये सर अब ये मत कह दिएगा कि वो पैसा हमने दिया। उसकी वजह ये, एक तरफ आप लोग कहते हैं हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास फ्यूल नहीं है, हम लोग जो है वो आईएमएफ के सामने नाक रगड़ रहे हैं, मतलब एक तरफ आप ये बातें करते हैं, दूसरी तरफ आप लोग कहते हैं हम फंड भी कर रहे हैं।
मैंने तो कहा नहीं।
मतलब आपने कहा नहीं, लेकिन अक्सर एलिगेशंस इंडिया की तरफ से ये लगाई जाती है जी पाकिस्तान फंड कर रहा है। अरे हमारे पास मतलब जहर खाने को पैसे नहीं है, आप बताओ इनको कहाँ से फंड करेंगे? आप लोग खुद बताइए।
वैसे तो देखिए आप खातून हैं, फिर भी मुझे एक वर्ड यूज करना पड़ रहा है, दाढ़ी में तिनका। मैंने तो नाम भी नहीं लिया और आपने खुद ही एडमिट कर लिया कि जी ये ऐसे है वैसे है, आप ऐसे बोलेगी वैसे बोलेंगे। <laughs> मैंने तो कुछ बोला भी नहीं है, इसको बोलते हैं दाढ़ी में तिनका। <laughs> ठीक है, तो अब अब उस मुद्दे पे आते हैं कि तीन चार थे, चार में से तीन चले गए बहत्तर हुरों के पास। एक ये है, मुझे लगता है कि चला गया होगा, नहीं गया होगा, बच गया होगा तो चला जाएगा जल्दी से, ज्यादा देर लगेगी नहीं। As far Rohit is concern, yes actually he is not making videos, he is into hiding also, क्योंकि इतनी वीडियोस बना दी हैं कि अगर पिन्नू पुन्नू बचा हुआ है तो वो रोहित को ढूंढ रहा है ये है कौन <laughs> जो मेरे ऊपर इतनी वीडियोस बना रहा है। इतना तो मैं पॉपुलर भी नहीं था जितने मुझे पॉपुलर कर दिया है। <laughs> मेरे मेरी मौत के
मुझे तो लगता है दो दिन और मुझे तो लगता है सर दो दिन और बनाता रहा तो उसने खुद भारत आके हथियार डाल देने कि बस ये रोहित की वीडियो रुकवा दें किसी तरीके से, <laughs> मेरे बाप की तौबा आइंदा नहीं करूंगा। तो मुझे लगता है वो ऐसा कुछ बोलने वाला है। लेकिन सर मैंने जी।
एक्चुअली क्या आरज़ू जी देखिए, ये जो खालिस्तान जो ये बोल रहे हैं ना, खालिस्तान खालिस्तान, <clears throat> ये एक्चुअली कनाडा में बैठ के बोलते हैं, कि इंडिया में कोई बोलता नहीं है, बिकॉज यहाँ पर कुछ है ही नहीं।
हम्म। हाँ।
There is zero movement in India.
हम्म।
कुछ है जो पांच दस पागल होंगे जो पीछे लग जाते हैं एक बार कि चलो इंपॉर्टेंस मिलती है, यू नो सोशल मीडिया पे आ जाते हैं, टीवी पे आ जाते हैं, उनकी इंटरव्यूज, क्योंकि हमारे पास चैनल इतने हैं, काम तो कुछ है नहीं, चलो इनकी इंटरव्यू ले लो।
हम्म। हम्म।
बट अदरवाइज ग्राउंड पर कोई सपोर्ट नहीं है, कोई वजूद नहीं है इनका।
हम्म।
कनाडा में बैठ के क्यों बोलते हैं, उसका रीजन है। मैंने कल भी एक पाकिस्तानी शो के ऊपर बोला था ये चीज कि खाल पाकिस्तान क्या होता है कि इनका नाम देखिए खालिस्तान, तो कनाडा के अंदर बहुत जगह ऐसी हैं जो खाली हैं, तो इन्हें वहां पर खालिस्तान चाहिए। वो कहते हैं खाली जाए तो हमें ये स्थान दे दो, हम यहाँ पर खालिस्तान बना लेंगे। तो ये और, और जो उनका वो प्राइम मिनिस्टर है वो इनकी इनकी मूवमेंट को सपोर्ट भी बड़ा करता है। तो अब वो ट्रूडो मेहरबान है, तो ये भी लगे हैं कि हमें यहाँ खाली स्थान पड़ा है, ये खाली पड़ा स्थान, ये हमें दे दीजिए। तो बेचारे को पता नहीं है कि ये क्या मांग रहे हैं, तो ये चक्कर है और कुछ नहीं है।
नहीं, बिल्कुल, लेकिन खैर सर पाकिस्तान का नाम मैंने इसलिए लिया था क्योंकि आपके यहाँ से कोई भी जब भी कोई गेस्ट आते हैं वो खालिस्तान के साथ पाकिस्तान का नाम जरूर जोड़ते हैं। और ये भी है कि पाकिस्तान की तरफ से कई बार चाहे वो मिनिस्टर लेवल पर हो या आम पब्लिक लेवल पर हो, कोई जर्नलिस्ट हो, वो कई बार कहते हैं कि हाँ जी हम सपोर्ट करते हैं, जो कि गलत है। हमारे यहाँ से इस किस्म की स्टेटमेंट नहीं जानी चाहिए, लेकिन जाती है। तो इसीलिए जब आपके यहाँ से कोई पैनलिस्ट आते हैं तो आप लोग भी फौरन ही फिर कहते हैं जी हम फंडिंग कर रहे हैं।
नहीं, उसका आरज़ू जी,
अच्छा हम फंडिंग कर, हम, मैं वही कह रही हूँ भाई हमारे पास तो पैसा नहीं है, हम कहाँ से फंडिंग कर रहे हैं? ये तो आप लोगों का अपना अपना प्रॉब्लम होगा।
आरज़ू जी क्या है कि you are very young, you know, early twenty.
जी।